आज जो मैं आपके सामने वीडियो रखूंगा गाइज, ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये स्टॉक बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के सामने आ रही है। आप लोग जानते हैं HFCL limited एक ऐसी कंपनी है जो कि ऑप्टिकल फाइबर का मैन्युफैक्चरिंग करती है और ऑप्टिकल फाइबर हर जगह यूज़ होता है जहां टेलीकम्युनिकेशन की ज़रूरत हो। अब भारत का यही प्लान है, इंडियन गवर्नमेंट का ये प्लान है कि जो गांव हैं, गांव में इलेक्ट्रिसिटी के साथ साथ ये जो कम्युनिकेशन गैप होता है इसको भी एक साथ क्लोज़ किया जाए। कहने का मतलब साफ है कि जो कम्युनिकेशन है, चाहे वो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करना हो या फिर कॉलिंग सिस्टम को और इम्प्रूव करना हो, गांव के अंदर खासकर, ऐसा गवर्नमेंट का प्लान है। और ये मैं हवा में ही नहीं बोल रहा, एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के सामने आ रही है, उस न्यूज़ को समझेंगे और HFCL limited का क्या योगदान रह सकता है उस न्यूज़ के अंदर, उस अपडेट के अंदर, उसको भी हम समझेंगे। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप HFCL के इन्वेस्टर हैं या फिर इन्वेस्ट होने की सोच रहे हैं या फिर इस कंपनी के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं तो अभी आप देखेंगे तो एक सौ पैंतीस रुपये का स्टॉक है। स्टॉक में हल्का सा आज आपको डाउनफॉल देखने को मिलेगा, लेकिन वहीं अगर आप पूरे एक साल का रिकॉर्ड देखेंगे तो 93% की दर से ये स्टॉक तेज़ी से बढ़ा है। तो सीधा मुद्दे की बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आप एक बार मैंने आपके लिए छोटा सा एक पोस्ट लिखा है, इसको ज़रूर चेकआउट कीजिए। आप इधर देख सकते हैं जो भारत नेट की नीलामी से पहले फाइबर ऑप्टिक कंपनी जितनी भी उस उनमें हलचल हुई है। और आपको बताना चाहूँगा कि जो भारत नेट है उसकी नीलामी स्टार्ट हो गई है और ये नीलामी बहुत खास होने वाली है। और इस नीलामी के तहत बड़े दिग्गज जिसके अंदर सैटेलाइट टेक्नोलॉजी का नाम सामने आ रहा है, तेजस नेटवर्क का नाम सामने आ रहा है और जिस कंपनी की आज हम बात करेंगे यानी कि HFCL limited का नाम भी इधर सामने आ रहा है। इन शेयर्स के अंदर तेज़ी देखी जा रही है, इसकी वजह भारत नेट की जो बड़ी नीलामी है जो कि जल्द ही होने वाली है उसको बताया जा रहा है। तो ये भारत नेट की नीलामी किसके हाथ लगेगी और जिसके भी हाथ लगेगी यानी कि जिस कंपनी के भी हाथ लगेगी उसको कितना फ़ायदा होगा, इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। आपको बताना चाहूँगा कि जो भारत नेट की नीलामी है, सरकार जल्द ही भारत नेट प्रोजेक्ट के तीसरे चरण के लिए जो लाभ है लगभग पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए की बड़ी नीलामी करने वाली है। इस प्रोजेक्ट का मकसद देश के गांव में तेज़ इंटरनेट जोड़ना है। और जो ये मैंने आपके सामने लिखा है इसका भी मैं सोर्स बताऊंगा कि भाई मैं कहाँ से ये चीज़ें पढ़ के आपको बता रहा हूँ, कहाँ से मैंने ये इन्फॉर्मेशन निकाली है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन मैंने ये इसलिए लिखा है ताकि आप आसान चीज़ों को समझ सकें।
कौन सी कंपनियाँ हैं जो अहम हैं, इसके अंदर सैटेलाइट टेक्नोलॉजी के ऊपर नज़र रख सकते हैं, तेजस नेटवर्क के ऊपर नज़र रख सकते हैं और जिस कंपनी की आज हम बात करेंगे यानी कि HFCL लिमिटेड के ऊपर भी आप नज़र रख सकते हैं। ये companies fibre optical cable networking उपकरण बनाने वाली बड़ी कंपनियाँ हैं। क्या फ़ायदा होगा अगर इन कंपनीज़ को भारत नेट का काम मिल जाता है तो इनकी अच्छी कमाई होने वाली है और बहुत ही शानदार तरीके से इस कंपनी के स्टॉक्स में तेज़ी भी हमें देखने को मिलेगी। और इसी वजह से जो निवेशक हैं काफ़ी दिलचस्पी दिखा रहे हैं, यानी कि जो इन्वेस्टर हैं जिनको पता है ऑलरेडी इस कंपनी के बारे में, वो दिलचस्पी दिखा रहे हैं इस कंपनी में और उनको उम्मीद है कि जो भाई भारत नेट का जो काम है इन कंपनीज़ के हाथ लग सकता है। तो अब देखते हैं कि भाई ये प्रोजेक्ट किसके हाथ लगेगा किसके नहीं। लेकिन जो मैं आज आपके सामने रखने जा रहा हूँ यानी कि HFCL limited company, इसकी कितनी प्रोबेबिलिटी है कि भाई ये प्रोडक्ट या ये जो प्रोजेक्ट है या जो नीलामी है ये इसके हाथ लगेगी। अब जैसा मैंने आपको बताया कि भाई मैं ये चीज़ें आपको कहाँ से बता पा रहा हूँ, तो आप इधर देखिए, ये है मनी कंट्रोल और मैंने मनी कंट्रोल पे ये आर्टिकल ओपन किया हुआ है। आप डेट चेक करिए, आपको क्लियर नज़र आएगा कि भाई 7 अगस्त 2024 यानी कि लेटेस्ट अपडेट है तेरह बज के छब्बीस मिनट पे, यानी कि जब मार्केट ओपन थी जबकि अपडेट है। और हम कह सकते हैं जब तक ये वीडियो पब्लिश होगी आप तक पहुंचेगी तो 9 अगस्त हो जाएगा, यानी कि इम्पैक्ट तो रहेगा इस न्यूज़ का इन तीनों कंपनीज़ के ऊपर, क्योंकि ये नीलामी अभी नहीं होने वाली, ये नीलामी होने में टाइम है। अब कितना टाइम है ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन इसका इम्पैक्ट आपको आने वाले 4-5 दिनों तक रहने वाला है। चलिए अब थोड़ा और समझ लेते हैं। आप फोटो में भी देख सकते हैं, आपको क्लियरली नज़र आ रहा है कि भाई ऑप्टिकल फाइबर गांव के अंदर बिछाई जा रही हैं और इन ऑप्टिकल फाइबर्स को बनाने का जो काम है वो HFCL के हाथ में लगा हुआ है। और यहाँ पर हमें ये भी देखने को मिल रहा है कि भाई जो BSNL है वो भी अपना बड़ा टेंडर ला सकता है जो कि पैंसठ हज़ार करोड़ के आसपास रहने वाला है और ये इम्प्लीमेंटेशन थर्ड फेज़ में होगा। और भारत नेट प्रोजेक्ट हम कह सकते हैं एक बड़ा ग्रोथ हम कह सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि भाई ये भारत नेट क्या प्रोजेक्ट है, आप चाहें तो इसको पूरा पढ़ सकते हैं। 2 लाख ग्राम पंचायत को ये बोर्ड ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी दी जाएगी और 2 लाख ग्राम पंचायत यानी कि बहुत बड़ा एरिया हो जाता है। और अगर बाय चांस ये जो प्रोजेक्ट है यानी भारत नेट का जो प्रोजेक्ट है ये कंस्ट्रक्शन है, ये जो ऑप्टिकल फाइबर बिछाई जाएगी, इस ऑप्टि-, ऑप्टिकल फाइबर केबल का जो ऑर्डर है बाय चांस अगर HFCL के हाथ लगता है तो शेयर में बहुत बड़ी रॉकेट बनने की संभावनाएं हैं। तो आपको बस यही देखना है कि भाई ये ऑर्डर किस कंपनी के हाथ लगेगा, HFCL लिमिटेड के हाथ लगेगा, STL के हाथ लगेगा यानी TCS के हाथ लगेगा या फिर तेजस नेटवर्क के हाथ लगेगा। आप क्या सोचते हैं ज़रूर कमेंट करके बताइए। बाकी गाइस इस चैनल के साथ आप जुड़े रहिए, मैं आपको बहुत पहले बता दूंगा कि भाई हाँ अपडेट आ चुकी है, ऑर्डर हाथ में लग चुका है और इस कंपनी के हाथ में ये ऑर्डर लगने की ज़्यादा संभावनाएँ हैं। तो आप बस चैनल के साथ जुड़े रहिए ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो सके। बाकी इस आर्टिकल में बहुत कुछ बताया गया है इन कंपनीज के रिगार्डिंग। अब आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। नाउ अब डिस्कस कर लेते हैं HFCL limited के बारे में, क्योंकि हमने ये तो जान लिया कि भाई न्यूज़ इस कंपनी में काफ़ी पॉजिटिव आ सकती है, काफ़ी बड़ी ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है। लेकिन ये भी समझना बहुत ज़रूरी है कि भाई basically HFCL limited company है कैसी। मैं यहाँ पर HFCL limited company लिखता हूँ तो मेरे सामने जो स्टॉक है ओपन हो जाता है। मैं सबसे पहले एक बार कंपनी का आपको बिजनेस मॉडल समझा देता हूं। तो आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि जो HFCL limited company है वो एक Himachal futuristic communication limited company है और कंपनी का जो काम है टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर है। और हम कह सकते हैं कि भाई जितनी भी टेलीफॉर्म, टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसको ये कंपनी स्टैब्लिश करती है। कंपनी ऑप्टिकल फाइबर या फिर ऑप्टिक फाइबर केबल्स के ऊपर भी काम कर रही है। तो यहाँ पर कंपनी का अगर आप मार्केट कैप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि भाई 19,700 करोड़ की कंपनी है। लगभग 20,000 करोड़ के आसपास की ये कंपनी आपको रिसेंटली नज़र आ रही है। अगर आप कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय और रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं तो लगभग 13% के आसपास आपको नज़र आने वाला है। यानी कि बहुत ज़्यादा रिटर्न ऑन इक्विटी नहीं कंपनी प्रोवाइड करती, लेकिन बहुत कम भी नहीं है। वहीं अगर आप 5 साल की सेल देखेंगे तो आपको कुछ खास ग्रोथ कंपनी की सेल में देखने को नहीं मिलेगा। दूसरा, कंपनी को अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न के तरीके से देखते हैं तो जो प्रमोटर्स हैं वो कंपनी के अंदर 37% हैं। उसके बाद एफआईआई इस कंपनी में 7.2% के आसपास हैं। उसके बाद म्यूचुअल फंड्स भी 7.39% के आसपास हैं और पब्लिक 47% के आसपास इस कंपनी में इन्वेस्टेड है। यानी कि गवर्नमेंट ने इस कंपनी में कोई खास इम्पैक्ट नहीं डाला हुआ है, कोई खास इन्वेस्टमेंट नहीं की हुई है। बाकी गाइज इस कंपनी को लेकर यही अपडेट है। वहीं अगर आप ये जानना चाहते हैं कि जो दूसरी कंपनीज है जैसे टीसीएस हो गया, तेजस नेटवर्क हो गया या जो सैटेलाइट वाली कंपनी है, इन सब के बारे में जानना चाहते हैं तो वो भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और आप अगर इस न्यूज़ से रूबरू रहना चाहते हैं कि भाई ये जो भारत रत्न का जो प्रोजेक्ट है, ये जो नीलामी है, ये किस कंपनी के हाथ लगेगी, अगर हमें सबसे पहले पता चल जाए तो आप ज़रूर बताइए। तो डेफिनेटली गाइज मैं आपके लिए सबसे पहले बताऊंगा और अगर HFCL limited के हाथ लगेगी तो आपके सामने वो अपडेट आ ही जाएगी। दूसरा, अगर किसी और कंपनी के हाथ लगती है तब भी मैं आपको सबसे पहले बताने की कोशिश करूँगा। इस वीडियो का मकसद टोटली न्यूज़ और अपडेट प्रोवाइड करना ही है। बाकी जो डिसीजन है या जो भी आपको करना है वो टोटली आपके हाथ में है। मैं आपको कभी भी किसी भी तरह की कोई एडवाइस नहीं देता किसी भी कंपनी को लेकर, ना ही मैं आपको कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन देता हूं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखकर चलना है कि ये वीडियो टोटली न्यूज़ और अपडेट के पर्पज़ से ही बनाई जाती हैं।
बाकी गाइज अगर आपको इसी तरह से अपडेटेड रहना है, मोस्ट एक्टिव स्टॉक्स के बारे में इसी तरह से जानना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहीं गाइज मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.